नमस्कार भारती विद्यपवन नीजा जी धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूं सरस्वती के लिए क्योंकि आजकल लक्ष्मी और दुर्गा पे जादा जोड़ चलता है सब जगा ताकत सब ताकत को माना जाता है विद्या जो हमार कहीं भूल गयेndar संस्कृति जब संस्कृति की बात आती है कल्चर की बात आती है तो सबसे पहले कंटिनूटि की बात आनी चाहिए संस्कृति कोई ऐसी चीज नहीं है जो आप अचानक आज एक नई क्रियेट करते हैं संस्कृति लगातार एक चीम की तरह जुड़ी हुई एक से दूसरे से जुड़ी हुई चीज है आप एक कड़ी को बदल दें और आप देखें आपका पूरा संस्कृति के तिहास बदल जाएगा मैं आपसे दो घटनाएं मेरे साथ घटी थी उनकी चर्चा करना चाहता हूँ कुछ वक्त पहले मैं जाद़ा पूरी उनिवर्स्टी गया था मुझे पर हमला हूँ वो सब अलग बाते हैं वो राजनेतिक बाते हैं पर वहां मुझे लड़कों ने बताया वहां पर एक गोश्टी जैसे यहां हम लोग कर रहे हैं उस तरह वहां एक गोश्टी हुई थी जिसमें चर्चा की गई थी कि दुरगा वाज़ प्रोस्टीटूट और नॉट इस विशे पे डिसकुशन हुआ था और बकायदा हुआ था उसमें कोई डिमॉकरसी में कोई बड़ी आपती जैनक बात नहीं किसी भी विशे पे हो सकता है लेकिन अफसोस की बात ये है कि उस युनिवरस्टी में जो फ़र्स्ट इयर में जो स्टुडेंट्स आते हैं वो किसी राजनियतिक परिवेश के साथ नहीं आते है एक आम मिडल ख्लास स्मॉल टाउन हिंदुस्तान का कोई भी लड़का या लड़की जब किसी उनिवरस्टी में जाता है तो ये कल्पना ही नहीं की जा सकती है कि उसके परिवार चाहे वो हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे इसाई हो गरीब हो अमीर हो कैसा भी हो ब्रष्ट परिवार से भी आता होगा तो भी उसके माबाप उसको ये नहीं सिखाते होंगे कि जब तुम फर्स्ट इयर में कॉलेज में जाओ तो अपनी संस्कृती के ऊपर सवाल उठाना शुरू करो और देश के तुकड़े होने की बात करो पर एक विदिवत तरीके से एक बहुती साइंटिफिक लॉजिकल तरीके से जिस तरह से मदर्सों में छोटे-छोटे बच्चों को ब्रेनवाश करके स्यूसाइट बॉंबर बना दिया जाता है उसी तरह से हमारे कई सारे एजुकेशनल इंस्टिट्यूट्स में ये संस्कृतिक कड़ियों को चेंज किया जाता है इसलिए आप देखें कि हमारी सुसाइटी हमेशा संस्कृति को रहके डिवाइड़ सी रहती है सिर्फ हमारे ही आप देखेंगे बात की जाती है वेस्टनाइज लोग और हिंदुस्तानी लोग जहां आपने कुरता पहना या टीका लगाया वेदों की बात करी आपको एक अलग कैटेगरी में रख दिया जाता है और जहां आपने थोड़ी अलग तरह की बात किया आपको एक अलग कैटेगरी में रख विश के कौन से देश में ऐसा है आप जब लंडन के इस्टन साइड में जाते हैं तो चाहे आप किसी भी देश के हों किसी भी वेश-बूशा के हों कोई भी अमानने ना मानते हों किसी भी फेट के हों आपको पता है आप शेक्सपियर की सिटी में आ गए हैं मैं भी साल्सबग गया था वह आप एरपोर्ट पे उतरते हैं और आपको पता है आप मोजाइड के शेर में आ गए है और आप कोई भी हो चाएब जर्मन हो चाएब आस्ट्रिया के हो चाएब फ्रेंच हो आप उस मोजाइड पे गर्व करते हैं किसी भी कॉलेज में चले जाईए और आप पूछे विश्व की तो बाद बाद में करेंगे इस देश में सबसे बड़ा महा कभी कौन पैदा हुआ है हो सकता कुछ बच्चे समीर या आरंद बक्षी का नाम ले ले काली दास का नाम कोई नहीं लेगा आकिनी क्यों हुआ और कैसे हुआ है ये एक बहुत हला कि हम सब को पता है कैसे हुआ लेकिन ये बहुत गंबीर विश्व है काली दास से अच्छा काब बे लिखने वाले ये तो विश्व के कई लोगों ने माना है कि इस से बड़ा कोई कभी पैदा नहीं हुआ लेकिन शेक्स्पियर हर माब आप गर्व से कहता है मेरे बच्चे ने लेकर शेक्स्पियर पढ़ा है लोगों की लाइबरेरी में शेक्स्पियर रखा होगा आप आश्चेर करेंगे मेरी लाइबरेरी चूंकि मेरे पिता जी ने सारे कालिदास को ट्रांसलेट किया था तो बंबई में मेरे लाइबरी में सबसे आगे कालिदास रखे हुए है जो फिल्म इंडस्ट्री के लोग जिनका कर्तब्वे होना चाहिए सांस्क्रिटिक धरोर को आगे ले जाने का कई बार मुझे से पूसते हैं ये कालिदास कौन है उनको लगता है जैसे गुल्शन अंदा की तरह कोई उपन्यास लिखने वाले वे थी क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री वाले ढूंते रहे से हैं ये जो पल्फिक्शन होता है स्टेशन में जो बिकता है उसको एकता कपूर देखते होंगे उनने तो हायर किया हुआ था जो ये पल्फिक्शन लिखने वालों को ऐसा क्यों हुआ मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्यों हुआ आजादी के बाद पहली बात तो हमको ये नहीं बताया गया कि हम पे हजार साल तक माइनॉरिटी ने रूल किया विश्व में कोई और ऐसा समाज ऐसा कोई देश है ही नहीं जिसके उपर हजार साल तक माइनॉरिटी ने रूल किया उसके बावजूद हमको एक इलिबरल, इंटॉलरेंट, एक छोटी सोच वाले समाज की तरह से हम पे लांचन लगाके एक हीन बावना से ग्रस्ट किया गया और जब आप किसी को हीन बावना से ग्रस्ट कर देते हैं किसी बच्चे पे हर समय लांचन लगाते रहें कि तुम تو कमजोरो, तुम तो कमजोर, तुम तो कमजोर तो मांसी ग्रुप से कमजोर होई जा duda हो और तब आप उसके दिमाग में जो बाट डालेंगे, उसमें जो हीरोज उसके दिमाग में क्रियेट करेंगे उनको वो मानने लगे गा और यही हमारे साथ हुआ अभी मैंने एक फिल्म मनाई यह था ताशकंट फाइल्स जो लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यू पे आधारित है उसमें एक डायलोग है उसमें एक कैरेक्टर जो मंदर अबेदी प्ले कर रही है कि हमने शास्ती जी को एक नहीं दो बार मारा है एक बार ताशकंट मैं और उसके बाद धीरे धीरे न को लोगों के दिमाग से ही खत्म कर दिया और उसमें एक डायलोग है वो कहती है और यह हमने फिल्म खत्म होने के सैकंट लास्ट डे पर शूट किया था इस फिल्म में पांच नैशनल अवार्ड विनर्स हैं नसीर उद्दीन शाह हैं पंकत त्रिपाथी हैं मिठुन चक्रवर्ती हैं पल्लवी जी और बारा बहुत अच्छे एक्टर्स हैं जो पढ़े लिखे और जो विद्वान माने जाते हैं जो हमारी हिरोई ने वो भी नैशनल अवार्ड बिना रहे और उसके बाद दूसा डायलोग उसमें ये था कि कितने अफसोस की बात है कि मेरे बेटे तक को नहीं पता कि दो अक्टूबर को गांधी जी के अलावा शास्त्री जी का भी जनम दिन है जब उसने वो डायलोग बोला तो उस यूनिट में दो डाई सो लोग थे आप यकीन नहीं करेंगे सारे एक्टर्स और उस यूनिट के लगबग हर व्यक्ति को सिवाए मैं पलवी और दो चार लोगों को चोड़के जो मेरे असिस्टेंट से प्रफोल सब लोगों ने का अरे क्या वाकरी में दो अक्टूबर को लाल बाद दुर्शास्ती का जरम दिन है ये कैसे संबभ है इसका हमने एक विदिवत तरीके से इसको धीरे धीरे लोगों को ब्रेन वाश करके एक स्लो पॉजन की तरभा से एक ऐसी संस्कृती सामने रखी है जिसको हमने बहतर या श्रेष्ट संस्कृती के सामने से सामने रखा जिसके कारण हर माबाब चाहते हैं कि मेरा बच्चा जो है कॉनवेंट में जाके शेक्स्पियर सीखे और अपनी जो संस्कृती है उसको लेके एक हीन भावना सी हमारे दिमाग में क्रियेट हो गई है I.I.T. बंबई के एक प्रोफेसर है आप बहुत सारे लोग उने जानते होंगे मेरी किताब में भी उसका मैंने उलेक किया है जब I.I.T. जी में जो लड़का टॉप करता है लड़का ये लड़की जो भी टॉप करता है उसको एसाइन किया जाता है उन प्रोफेसर के साथ आप जानते होंगे उनको बहुत अच्छे से मैं नाम नहीं लेता हूँ तो उनने मुझे ये बताया कि मैं सारे करियर में वैदिक साइन्स के उपर वर्ल्ड साइन्स कॉंग्रिस में जाया करता था और भाशन देता था पर अभी पिछले 4-5 साल में कुछ ऐसी इस्तिती उत्पन हुई है कि अब मैं जाता हूँ तो मीडिया वाले और मेरे साथी लोग और स्टूडेंट्स कहने लगते हैं अरे ये तो संगी हैं ये तो रिग्रेसिव टाइप के आदमी है ये वैदिक साइन्स क्या होता है ऐसा तो कुछ होता ही नहीं है अभी कुछ दिन पहले मुझे हैडराबाद सेंट्रल यूनिवरस्टी में जहां पे आपने जिसका नाम लोग जनरली रोहिद वहमुला के नाम से जानते हैं हाला कि काफी पुरानी और बड़ी उनिवरस्टी है वहाँ 20-25 रिसर्च स्कॉलर्स ने मुझे बुलाया सर्टेन काइंड ऑफ माइंड सेट है तो मैं चेंज चाता था उसने पॉलिटिकल साइन्स चूंकि आप प्रोफेसर ने आपके विशय का सब्जेक्ट है तो उसने अपने प्रोफेसर से ये बोला कि मुझे कॉन्टेम्प्रेरी पॉलिटिकल हिस्ट्री जो है इंडिया की उसके कुछ आथर्स और किताबों के नाम बताईए तुन्होंने सजेस्ट किया अरुंदत्ती रोहे तो उसने का नहीं साब मैं तो उन्हीं से भाग के यह आया हूँ मैं मुझे वो पसंद नहीं है बिल्कुल और मैं उन्हें पढ़ चुका हूँ मेरे को नहीं अच्छी लगती यूपी काई लड़का था जानते हैं आप मुझे इंडियन जो इंडियन पर परिवेश के जो पॉलिटिकल राइटर्स हैं उनके बारे में बताईए उनने का अच्छा तो फिर आप एक काम करिए यूनिवर्स्टी छोड़ी और संग जॉइन कर लिजे शाखा जॉइन कर लिजे देखे इस से होता क्या है मैं गौहाटी भी गया तो वहाँ भी मुझे कई स्टुडेंट्स थे डैली उनिवर्स्टी के मिले थे मुझे उनने भी यही बात बोली शुरू में जब आप जाते हैं तो आप एक मिडल खलास हिंदुस्तानी सोसाइटी के जहां आप हिंदुस्तानी संसकार आपने जैसे वट की पूझा की ऐसी सारी संसकार लेके आप वहाँ पहुँचते हैं और कोई इतनी हीन भावना के साथ नहीं जाते हैं पर कॉलेज में जब आपको कोईशन किया जाता है आपके वेश भूशा को आपकी संसक्रिती को तो धीरे धीरे टू बिलॉंग चूंकि ये टू बिलॉंग टू आइडेंटिफाई एक नेच्रल भावना है इसका हिंदुस्तान अमेरिका बिटन से कुछ लेना देना नहीं ह एक इनसानी नीड है जरूरत है आवशक्ता है इसलिए वो बिलॉंगिंग के लिए आप देखिए हम सारी फॉरेंड के जितने कॉंसेप्स और भाशा है और डेफिनिशन्स हैं उनको अडॉप करने लगते हैं अपना रंग रूप चाल भाशा सब बदलने लगते हैं जब मै माबाब फाइव फ्रीडम फाइटर्स थे हम एक अलग उसमें वातावरन में बड़े हुए थे मुझे इतनी ही इन भावना वहां पे थी दे मेक यू फील स्मॉल आप तो बिलॉंग करने के लिए आप क्या करते हैं आप सिगर्ट पीने लगते हैं आप उनके साथ बैठके चड़ाब पीने लगते हैं आप एक फ्री लिविंग की फ्री लाइफ की बात करने लगते हैं और धीरे धीरे आपको पता नहीं चलता है कब आप इंट्रूइस होते जाते हैं और अपनी ही धरौर पे जो आपकी आइडेंटिटी है उससे विश्वास खो देते हैं और आप एक बहार की मानसिक्ता अंदर देश के लाते हैं और धीरे धीरे वही modern cultural इतिहास बनता जाता है मैं अभी last में एक बात बताता हूँ मैं यह आने के पहले अभी साबरमती आश्रम होके आया वहाँ पे बड़ा सा पोस्टर लगा है कि क्यावन लोग अगर किसी बात से सहमत है तो 49 परसेंट जो लोग है उनकी बात को ना माना जाए इसमें बहुत बड़ा ग्यान और एक बहुत बड़ी wisdom छुपी हुई है और चुकि हमने गांदी की सारी values को 15 अगस 1947 के बाद उठाके किनारे रख दिया जैसे कि घर में कोई बहुत बुड़ा हो जाता है उनको पूजा रूम के पास एक रूम दे देते हैं कहते हैं बहिया ठीक है जो खाना खिला दिया की नहीं हमने डिमोकरिसी जिस डिमोकरिसी को हमने अपनाया है पहली बात तो वो डिमोकरिसी हमारी संस्कृती से मैच नहीं करती है मैं पतंजली दो पतंजली हुएं एक योगा वाले और एक बाश वाले मैं पतंजली कालीन भारत बढ़ रहा था भी चुकि हम लोग एक काम कर रहे हैं भारत की बात करके एक सीरियल बना तो उसमें डिसर्च कर रहे थे उन्होंने लिखा है असली संग हो है सौरी इसका रसे से तब उन्हें नहीं पता था असली संग हो है जो कॉंसेंसस पे काम करता है चानक के ने भी ये बात लिखी है कि असली राजा वो है जो कॉंसेंसस पे काम करता है और अगर आप रामायन भी देखें क्यों 14 साल लगे राम को अगर आप ध्यान से देखें तो एक कॉंसेंसस पे बतलब जो प्रजा है जब तक प्रजा का हर व्यक्ती चाहे उसमें कितना भी वक्त गुजारना पड़े कॉंसेंसस पे काम नहीं करता है तब तक उस चीज़ को एक राश्ट एक समाज के लिए मानेता नहीं मानना चाहिए वो लौ नहीं बनना चाहिए हमारा दुरभाग ये रहा कि हम लोगों ने एक फॉरेंग के कॉंसेट को उसी डिमॉक्रिसी को हम रिडिफाइन कर सकते थे हम अपनी तरह से सूट कर सकते थे उसको लेकिन हम लोगों ने हमेशा एक 49 परसेंट अंसैटिसफाइड सिटिजन्स इस देश में हमेशा रहे दूसरा कॉंसेट था सेक्लॉरिजम का हमारी जो परंपरा रही है वो टोटल एक्सेप्टेंस की रही है जो कॉंसेंसा से ही जुड़ी हुई है पर हमने एक फॉरेंग का कॉंसेट सेक्लॉरिजम अपने इंट्रड्यूस किया इसलिए जो लोग टोटल acceptance पे believe करने वाली जो एक भारती संस्कृती थी उन लोगों को हमने national mainstream narrative से काट फाट के अलग कर दिया इसलिए जो लोग secularism का जंडा लेके चलते थे उनके हाथ में हमने mainstream narrative दे दिया अंत मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि मैं एक बहुत बड़ा project करने जा रहा हूँ history of Hindu civilization उसके पीछे कारण ये है कि हम लोगों ने गलती हमारी भी है हमने कभी narrative को अपने हाथ में लिया नहीं क्योंकि हमारे परंपरा रही है शृती की किसी ने कुछ बात बोली उसको गा के सुना के याद करके वो पीड़ी दर पीड़ी आगे गया कभी किसी ने सोचा है हमने लिखने पर documentation पर क्यों नी विश्वास की culture समाज के साथ-साथ नई-नई generations के साथ धीरे-धीरे evolve होता रहता है नयाब आगे बढ़ता रहता है ये एक scientific तरीका था कि उसी मात्राओं में उसी मंत्र की मात्राओं में आप उसमें नएने संशोधन करते रहे नएने विचार लाते रहे और आपका culture evolve होता रहे हमने उस परता को खत्म किया है इसलिए आप देखिए आज यूट्यूब के जमाने में आप अगर Christianity की बात करें Islam की करें, World War की करें Europe की करें, America की आप उनकी पूरी हिस्ट्री दस्ता वेज बड़े-बड़े मिल जाएंगे लेकिन जैसे ही आप Hindu civilization Hindu culture की बात करें तो आपको यही मिले गए विडियो कि गनेश की ना कैसी क्यों है और वो monkey king क्यों है भगवान, बंदर कैसे भगवान हो सकते है इस तरह की उट-पटांग बातें आपको मिलेंगी इसलिए जिम्मा मैंने अपने उपर लिया है कि एक history of Hindu civilization जो हमारी एक सांस्कृतिक परंपरा सांस्कृतिक इतिहास है इसका politics से कुछ लिना देना नहीं यह आक्रमलों के बारे में नहीं है यह हमारे एक cultural evolution और historical evidence है जिसके उपर मैं बहुत बड़ा काम करने जा रहा हूँ लेकिन अफसोस की बात यह है कि जब आप ऐसा काम करने जाते है तो जिन लोगों के पास पैसा है जिन के पास CSR का सारा पैसा है वोई लोग सौरी माफ करिएगा अपनी देश की जो companies हैं वो लोग इसको support करने के लिए आगे नहीं आते है इसलिए मैं लड़ाई लड़ता हूँ लड़ाई लड़ना कोई मेरा धर्म नहीं है लड़ाई कोई मेरे खून में नहीं है इसलिए मैं लड़ाई लड़ता हूँ कि जब तक हम लड़ाई नहीं लड़ेंगे जब तक अपनी बात को हम रोजाना किसी ना किसी तरह तक नहीं अगर हम उसको इस डिजिटल फॉर्मेट में इस दुनिया में इंप्रिंट करेंगे तो जिस तरह से हम ये सांस्क्रितिक इतिहास की लड़ाई 1947 में हार गए थे यकीन करिए 2030 में जब आर्टिफिशल इंटेलिएंस हमारी तिंकिंग को डिसाइड करेगा उस वक्त में हम लड़ाई ना हारे इसके लिए मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ और आप सब लोगों को भी लड़ाई लड़नी चाहिए धन्यवाद